नमस्कार साथियों, मैं आपका बड़ा भाई, आपका अपना Harish Tiwari आप लोगों के लिए लेके आया हूं बहुत ही शानदार, बहुत ही कमाल की वीडियो। साथियों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आज Indicators के बारे में समझाने वाला हूं और यकीन मानिएगा कि आपके एग्जामिनेशन में केमिस्ट्री वाले पोर्शन से अगर कोई क्वेश्चन बनता है तो उसमें Indicators पूछा जाता है और इस वीडियो के माध्यम से आप अपना एक मार्क पक्का कर पाएंगे। तो छोटी सी वीडियो जरूर देखिएगा, बहुत शानदार कंसेप्ट है, आपको इस वीडियो के एंड तक पता चल जाएंगे। चलिए, अगर मैं बात करता हूं Indicators के बारे में, तो Indicators हमारे ऐसे पदार्थ होते हैं जो एसिड और बेस के बीच में डिफरेंस बताते हैं, जो हमें बताते हैं कि क्या हमारा अम्ल है, कौन सा पदार्थ हमारा क्षार है। तो हम जब बात करेंगे इनके बारे में तो ये दो प्रकार के होते हैं कि प्राकृतिक सूचक, that is natural Indicators, और दूसरे हैं हमारे सिंथेटिक, जिसे बोलते हैं मानव निर्मित या कृत्रिम Indicators. चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं प्राकृतिक सूचक के बारे में। तो हमारे बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे पदार्थ हैं जो प्राकृतिक सूचक का काम करती हैं, जिसमें सबसे मेन चीज हमारा लिटमस है। देखिए लिटमस यहाँ पे लाइकेन के द्वारा ही बनाया जाएगा। अब लिटमस के पेपर से आप बड़ी आसानी से एसिड और बेस का पता लगा लेते हैं। जैसे अगर नीले लिटमस पेपर को डाल दिया जाए एसिड में तो नीला लिटमस पेपर लाल हो जाता है। इसी तरह से अगर लाल लिटमस पेपर को क्षार में डाल दिया जाए तो लाल लिटमस पेपर बेस में देखिए नीला हो जाता है। तो एसिड बेस को पता करने का सिंपल सा तरीका हमारा लिटमस पेपर का है, पहली बात तो ये है। दूसरा जो मेन तरीका है वह है हल्दी। देखिए हल्दी के बारे में आपने देखा होगा कि हल्दी का रंग कैसा है, पीला है, लेकिन जैसे ही इस पर रिएक्शन करती है बेस की, क्षार का रिएक्शन होता है, इसका रंग बदल के लाल हो जाता है। तो आपसे पूछ लिया जाए कि हल्दी किसका इंडिकेटर है, हल्दी किसका सूचक है, तो हल्दी साथियों इंडिकेटर है बेस का। अगर पीएच वैल्यू यहाँ पे मोर देन सेवन है तो इसका कलर यहाँ पे चेंज होकर रेड हो जाएगा। इसी तरह से हम बात करते हैं रेड कैबेज के बारे में, लाल पत्ता गोभी के बारे में। मैं बताना चाहूंगा कि लाल पत्ता गोभी का वास्तविक जो रंग होता है ना साथियों, वो यहाँ पे बैगनी होता है। देखिए वो इस प्रकार का होता है जो आपको वॉलेट कलर का नजर आएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखिए वॉलेट कलर में या इंडिगो कलर में ये रंग नजर आएगा। अगर हम इस पे एसिड की क्रिया करते हैं तो इसका रंग यहाँ पे लाल हो जाता है। लाल पत्ता गोभी लाल कब होती है? एसिड के साथ होती है, इसका हमेशा से लाल नहीं मिलती है। तो इसका जो मूल रंग होता है देखिए साथियों, वो यहाँ पे वॉलेट मिलेगा आपको, ठीक है, या इंडिगो मिलेगा, जो भी आप कहना चाहते हैं। जब हम इस पे एसिड की क्रिया करते हैं तब इसका रंग लाल हो जाएगा। और वहीं पर अगर मैं इसको साथ बेस के साथ क्रिया कराऊं तो पहले इसका रंग देखिए यहाँ पे नीला पड़ेगा, नीले से हरा हो जाएगा और अंत में यहाँ पे पीला हो जाएगा। तो लाल पत्ता गोभी पर अगर बेस डाल दिया जाए या क्षार डाल दिया जाए तो उसका रंग यहाँ पे पीला हो जाता है। ये फैक्ट मैंने बता दिया।
अब हमारे इंडिकेटर्स में ना सूचक में एक अलग इंडिकेटर्स होता है जिसमें गंध होती है। तो हम गंध के द्वारा जब किसी सूचक का पता लगाते हैं उसे बोलते हैं ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स, यानी कि गंध के साथ हमें सूचना देने वाले सूचक की बात कही जा रही है। जैसे प्याज की बात करते हैं तो प्याज की गंध होती है, बोलो हाँ। अब प्याज की गंध देखिए, अगर हम एसिड के साथ डालते हैं तो कोई चेंजेस नहीं होता, प्याज की गंध में कोई चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन बेस के साथ डालने पर प्याज की जो गंध होती है वो खत्म हो जाती है। तो अगर प्याज की गंध खत्म हो जाए तो किससे खत्म होगी, एसिड से, बेस से, बेस के साथ में। इसी तरह से देखिए वैनिला हो गया, तो वैनिला भी एसिड के साथ कोई चेंजेस नहीं करता अपनी स्मेल में, लेकिन बेस डालने पर इसकी जो गंध होती है, इसकी जो स्मेल होती है वो खत्म हो जाती है। इसी तरह से यहाँ पे लौंग हो गई है हमारी, जिसे हम क्लोव बोलते हैं, तो क्लोव भी देखिए साथियों एसिड के साथ यहाँ पे किसी प्रकार से रिएक्शन नहीं करता है, लेकिन बेस डालने पर, बेस के साथ मिलाने पर, क्षार के साथ मिलाने पर यहाँ पे इसकी जो गंध होती है वो खत्म हो जाती है। तो जिसको हम गंध के द्वारा पहचानते हैं ना, उसको हम सिंपल सी भाषा में ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स बोलते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है सर, यहाँ पे आर्टिफिशियल कौन से हैं? तो कृत्रिम तरीके से जब रसायन के माध्यम से by the help of the chemicals हम यहाँ पे एसिड बेस का पता लगाते हैं, उसको हम सिंपल सी भाषा में बच्चे यहाँ पे मानव निर्मित या सिंथेटिक इंडिकेटर्स कहते हैं, जिसमें फिनोप्थिलीन है, मिथाइल ऑरेंज है, मिथाइल रेड हो जाता है। देखिए ध्यान से, सबसे पहले फिनोप्थिलीन की बात करते हैं। फिनोप्थिलीन एक रंगहीन पदार्थ है, इसका किसी प्रकार से कोई रंग नहीं होता है, और हम जब एसिड डालते हैं तो इसमें किसी प्रकार से कोई भी रासायनिक क्रिया नहीं होगी, मतलब कोई कलर में चेंज नहीं होता। तो एसिड के साथ ये किसी प्रकार से अपने रंग में परिवर्तन नहीं करता, लेकिन वहीं पर अगर फिनोप्थिलीन में बेस डाल दिया जाए तो तुरंत इसका रंग यहाँ पे पीनी, देखिए पिंक हो जाएगा, इसका रंग यहाँ पे गुलाबी हो जाएगा। तभी हम बात करते हैं बच्चे फिनोप्थिलीन के बारे में, तो फिनोप्थिलीन यहाँ पे किसका इंडिकेटर है, तो आंसर है ये बेस का इंडिकेटर है। इसी तरह से मिथाइल ऑरेंज की बात करते हैं। देखिए मिथाइल ऑरेंज की हम बात करेंगे साथियों तो इसका रंग वास्तव में नारंगी होता है, बेसिक जो नॉर्मल सॉल्यूशन में। जब ये एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो ये लाल हो जाएगा और बेस के साथ रिएक्शन करने पर इसका रंग यहाँ पे पीला हो जाता है। तो मिथाइल ऑरेंज का जो मूल रंग है, जो बे, इसका बेसिक नेचर होता है, बेसिक मतलब इसका जो एक्चुअल में रीजन होता है, इसका एक्चुअल में जो कलर होता है वो यहाँ पे ऑरेंज होता है। लाल कब होता है एसिड के साथ में, और पीला कब होता है बेस के साथ में। तो साथियों ये थे हमारे छोटे से इंडिकेटर्स। मैंने बहुत ही कम शब्दों में बहुत ही अच्छी तरीके से आपको सारी सारी जानकारी दे दी है। अब आप गलती नहीं करेंगे, मुझे इतना यकीन है इस बारे में। अब आपको मैं बात ये बताना चाहता हूं कि इसी तरह के शानदार साइंस के कंसेप्ट के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। मेरा साइंस का बहुत ही शानदार, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही कंसेप्ट वाला बैच चल रहा है, जिसमें मैं बायोलॉजी और फिजिक्स को दोनों को भी पैरेलली पढ़ा रहा हूं और बहुत डिटेल से साथ ही पढ़ा रहा हूं। मुझे पक्का यकीन है कि आप इस बैच में जरूर आएंगे। मात्र 499 के अंदर आप हमारे इस बैच में जुड़ सकते हैं, जिसके लिए हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिएगा और आप इंडिया की बेस्ट टीम के साथ यहाँ पे पढ़ सकते हैं। तो साथ ही आज ही डाउनलोड कीजिए हमारी प्यारी सी एप्लीकेशन को, जिसका नाम है quick tricks by Sahil sir. और इसी तरह की शानदार वीडियोस में मैं हमेशा आपका बड़ा भाई आपसे मिलता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।